हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 अप्रैल से लेकर 24 अप्रैल तक की आपकी Tarot रीडिंग्स हैं, Tarot प्रिडिक्शंस हैं। और अगर आप personal tarot astro session book कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए, लेकिन व्हाट्सएप पे आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएंगी, इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए Scorpios, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं justice and rejoice and celebration. और देखिए रिजॉइस एंड सेलिब्रेशन का कार्ड बहुत ही क्लियरली हैप्पीनेस, जॉय की बात करता है। अपनी प्रोफेशनल फैमिली या फिर अपनी पर्सनल फैमिली के साथ किसी चीज़ को एंजॉय करने की बात करता है, किसी चीज़ को सेलिब्रेट करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहा है। और देखिए इस सेलिब्रेशन के लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। हो सकता है पीछे किसी चीज़ को लेकर आपने एफर्ट किया, मेहनत करी, उसका एक पॉजिटिव आउटकम, एक पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिल रहा है। या फिर you know आप अपने कोवर्कर्स, अपने कोलीग्स के साथ अपना बॉन्ड और स्ट्रॉन्ग करना चाह रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल के लिए जस्टिस का कार्ड भी कहीं फेयर एनर्जीज की बात करता है। तो जो भी इस वीक हो रहा है, कहीं Scorpios आपको ऐसा लग रहा है कि भाई जो आप डिज़र्व करते हैं वो फाइनली आपको मिल रहा है। एक फेयर एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही हैं। कुछ Scorpios के लिए हो सकता है कि इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है और आप बहुत ही लॉजिकली हर चीज़ को डील कर रहे हैं। जो भी ऑप्शंस आपके पास हैं आप उनको अच्छे से समझना चाह रहे हैं, उनके प्रोज एंड कॉन्स को अच्छे से अगेन मैं कहूँगी देखना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले, डिसीजन और चॉइस लेने से पहले। क्योंकि देखिए जस्टिस का कार्ड है तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी कोर्ट को आप विजिट कर रहे हैं, किसी वकील से आप मिल रहे हैं। और देखिए ज़रूरी नहीं है कि कोई मसला, कोई इशू ही है।
कभी-कभी सिंपली पेपर वर्क के लिए भी, लाइसेंस के लिए भी हमें जज वकील से मिलना पड़ता है या फिर कोर्ट विजिट करना पड़ता है। और वैसे भी देखिए जस्टिस के नीचे रिजॉइस एंड सेलिब्रेशन का कार्ड है, तो एक पॉजिटिव एनर्जीज ही आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रह रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the lovers and universe. और देखिए लवर्स का कार्ड कहता है कि इस वीक आपके लिए रिलेशनशिप्स बहुत अहम रह सकते हैं, या फिर अपने किसी खास रिलेशनशिप पे या इन जनरल you know जो भी लोग आपके आसपास हैं, आपके क्लोज्ड वंस, आपके लव्ड वंस, उन पे आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि अगर किसी लव्ड वन के साथ आपके कुछ इश्यूज़ हुए, कुछ you know मसले हुए, तो वो इस वीक रिजॉल्व हो रहे हैं। रिकन्सीलिएशन भी किसी लव्ड वन के साथ होने के बहुत सारे चांसेस मुझे दिख रहे हैं। ओवरऑल के लिए देखें तो किसी खास इंसान के साथ अगेन, या फिर you know अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ आप ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बात कर रहे हैं, आपका बॉन्ड और स्ट्रांग हो रहा है, आपका रिलेशनशिप और बेटर हो रहा है। बहुत एक लविंग, बहुत एक केयरिंग एनर्जीज इस वीक रह रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको किसी खास इंसान या फिर अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस की तरफ से यही लव और केयर मिल रहा है, या फिर ऐसी ही एनर्जीज आपकी तरफ से उनके लिए हैं। तो देखिए ओवरऑल ही काफ़ी अच्छा वीक इस वीक जाता हुआ दिख रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपको कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है, और जब भी लवर्स का कार्ड आता है हम यही कहते हैं कि जो भी डिसीजन, जो भी चॉइस आप लें, थोड़ा सा ख्याल रखें, आप उसी चीज़ को चूज़ करें जिसके लिए आप बहुत पैशनेट फील करते हैं, जिसको आप ट्रूली लव करते हैं। आप इस वीक स्पेसिफिकली अपने पर्सनल फ्रंट में दिल से ज़्यादा काम लें। और डीपर लेवल के लिए यूनिवर्स का कार्ड कहता है कि यूनिवर्स की तरफ से भी बहुत एक सपोर्टिव, बहुत एक कोऑपरेटिव सी एनर्जीज़ हैं। लिटरली कुछ लोगों को ऐसा लग सकता है कि पूरी दुनिया ही आपके साथ है, क्योंकि देखिए ये यूनिवर्स का कार्ड है तो आउट ऑफ द कंट्री या तो आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, और हो सकता है कि ये चीज़ सब Scorpios के लिए एप्लीकेबल ना हो, लेकिन कुछ के लिए फिर से मैं कहूँगी कि travel out of the country से रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई चीज़ रह रही है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए ट्रस्ट का कार्ड है, तो ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है आप जो भी करें, जो भी कहें, कंप्लीट ट्रस्ट खुद के ऊपर, जिस गॉड को आप मानते हैं उन पे रखें। बियॉन्ड द पॉइंट चीज़ों को लॉजिकली एनालाइज ना करें या फिर किसी चीज़ को बियॉन्ड द पॉइंट आप डाउट ना करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे।
तो ये था Scorpios आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।